हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आप सभी का Sankalp CSE चैनल पर। और अगला क्वेश्चन पे आज देखते हैं CSAT 2021 का, बिना टाइम वेस्ट किए क्वेश्चन नंबर 19। इसमें क्या कह रहा है, a person X from a place A and another person Y from place B set out at the same time to walk towards each other, है ना। दोनों एक दूसरे के आ, मतलब डायरेक्शन में चल दिए हैं। तो जैसे कि यहाँ पे एक ए पर्सन है और इधर बी है, तो दोनों कोई एक दूसरे की तरफ ए बी की ओर बढ़ गया है, बी ए की ओर बढ़ गया है, और दोनों कोई 15 किलोमीटर के डिस्टेंस से सेपरेट है, है ना, 15 किलोमीटर्स, ओके, ये जो डिस्टेंस है। तो X walk with a uniform speed of 1.5 kilometre per hour, ये कर रहे हैं। तो जो एक्स है ए से है और वाई बी पोजीशन से चल रहा है ना, तो एक्स जो है 1.5 किलोमीटर पर आवर की यूनिफॉर्म स्पीड से आगे बढ़ रहा है, और बी क्या है, आ, इसी तरह वाई जो है uniform speed of 1 kilometre in first hour, मतलब पहले एक घंटे में 1 किलोमीटर पर आवर से चल रहा है, ओके। फिर दूसरे घंटे में कितना है, 1.5 किलोमीटर पर आवर से चल रहा है, ओके। और इसी तरह से मतलब पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव से, अच्छा पॉइंट टू फाइव से, सॉरी, ये दूसरा जो है दूसरे में 1.25 किलोमीटर पर आवर से चल रहा है, है ना। और तीसरे 1.5, मतलब 0.25 किलोमीटर पर आवर से स्पीड हर घंटे बढ़ रहा है वाई का, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ पे सवाल दिया हुआ है ऑप्शन कि they takes 5 hour to meet, they meet midway between A and B, A और बी के बीच में मिलते हैं, मतलब 7.5 किलोमीटर ये चल दिया होगा ए एक्स और 7.5 किलोमीटर वाई चल दिया होगा स्टेटमेंट 2 के हिसाब से। तो यही चेक करना है एक बारी आपको, तो खुद से एक बार ट्राई करें वीडियो पॉज कर कर, और मेरे प्रीवियस वीडियोस को देखने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करें लिंक को। तो अब देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो क्या कह रहा है, they take 5 hour to meet, पहला ऑप्शन देख लेते हैं। तो 5 घंटे में देखते हैं कि एक्स कितना चल देगा। तो एक्स का सिंपल हो जाएगा कितना, 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे 1.5 को, तो 7.5 किलोमीटर्स चल देगा, मतलब आधा चला गया है ना, 15 किलोमीटर का आधा मिड वे पे आ चुका है, ठीक है। और वाई कितना चलेगा, तो वाई का हर घंटे के हिसाब से अलग-अलग है ना डिस्टेंस है। फर्स्ट घंटे में कितना हुआ 1 किलोमीटर, फिर दूसरे घंटे में क्या होगा 1.25 किलोमीटर्स, तीसरे घंटे में क्या होगा 1.5 किलोमीटर्स, और चौथे घंटे में 1.75 किलोमीटर्स, और पाँचवें घंटे में क्या होगा ये टू किलोमीटर्स हो जाएगा, है ना, क्योंकि स्पीड बढ़ते जाएगा, है ना। इधर हो जाएगा चौथे घंटे में one point seven five kilometres per hour हो जाएगा, ठीक है। पाँचवें घंटे में टू किलोमीटर पर आवर हो जाएगा, मतलब फिफ्थ फिफ्थ आवर पे वो दो किलोमीटर चल जा रहा है एक घंटे में। तो टोटल वाई का देखते हैं सम करके कितना आ रहा है, तो वन पॉइंट टू फाइव और वन पॉइंट सेवन फाइव ये हो जाएगा तीन, और टू और वन हो जाएगा तीन, तीन तीन छः और डेढ़ हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। तो पाँच घंटे में वाई भी सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर चल रहा है, ठीक है ना। तो एक्स हो सेवन पॉइंट फाइव इधर से चल दिया, ठीक है, और वाई भी है जो सेवन पॉइंट फाइव इधर से चल दिया, तो दोनों फिफ्टीन किलोमीटर कवर कर लिए। और सही बात है, पाँच घंटे बाद दोनों एक दूसरे से मिल ले रहे हैं और they meet midway between A and B, तो ए और बी के बीच में ही दोनों मिल भी रहे हैं, तो ये भी सही है क्योंकि सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर दोनों तरफ से है, तो दोनों ऑप्शन सही हो गया है, ठीक है। तो इसीलिए इसका क्या हो जाएगा, option C both one and two are correct हो जाएगा। तो इसमें एवरेज स्पीड नहीं करना था, यही देखना है कि वाई वाल वाई वाले में कि एवरेज स्पीड का फार्मूला दूसरा हो जाता है। एवरेज स्पीड का फार्मूला क्या होता है, total distance by total time taken होता है, है ना। तो इसीलिए ये हर घंटे में ही करके देखना था और थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल था लेकिन आसान था। तो प्रैक्टिस करते रहें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर करें।